Hello friends, welcome to YouTube study. आज की इस वीडियो में बताएंगे फ्रेंड्स क्लास दसवीं और बारहवीं के छात्रों के लिए हिंदी का बहुविकल्पी अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आप देख सकते हैं प्रमुख लेखक एवं उनकी रचनाएं। यहाँ पर उनकी रचना है और यहाँ पर विधा लाए हैं फ्रेंड्स और यहाँ पर लेखक हैं। तो फ्रेंड्स ये काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है क्लास दसवीं और बारहवीं के छात्रों के लिए। देखिए फ्रेंड्स, अगर, अगर आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देख लेते हैं तो इसमें से आपका दो तीन नंबर तो Board exam में पक्का मिलेगा फंसा हुआ क्वेश्चन। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और उम्मीद है कि आप अंत तक जरूर देखेंगे फ्रेंड्स। और आप अगर पेपर दे कर आएंगे हिंदी का तो आप इस वीडियो को ओपन करके देखिएगा, आपका दो तीन नंबर जरूर इसमें से फंसा हुआ क्वेश्चन मिलेगा। और अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर मैंने वीडियो पहले से ही बना चुका हूँ, देखिए फ्रेंड्स, और इस वीडियो को अपलोड कर दिया हूँ और मेरे चैनल पर जाकर वहां से चेक कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सभी लिखा हुआ ऐसे ही रचना है, यहाँ पर विधा है और लेखक। इस वीडियो को अपलोड कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही दूसरा पार्ट है, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा फ्रेंड्स। और देखिए पहला नंबर क्वेश्चन हमारा है कि गेहूं और गुलाब, ये रचना है और इस रचना के बाद विधा है, तो ये निबंध है और इसके लेखक है राम वृक्ष बेनीपुरी, ठीक है ना फ्रेंड्स। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं, गोरा बादल की कथा, ये रचना है और विधा हो जाएगा आख्यानकिका, तो ये इसके लेखक हैं जटमल, ठीक है। सेकंड नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि चीता के फूल, तो ये रचना है और इस चीता के फूल के रचना के विधा है कहानी, ये कहानी है और इसके लेखक है राम वृक्ष बेनीपुरी, ठीक है। ऐसे ही फोर नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ध्रुव स्वामिनी, ये रचना हो गया और इसका जो हो गया ध्रुव स्वामिनी एक नाटक है, इसको विधा बोलते हैं, ठीक है, नाटक है ध्रुव स्वामिनी और इसका जो लेखक है जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठीक है। फाइव नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि आकाश द्वीप, आकाश द्वीप एक कहानी है और इसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठीक है ना। सिक्स नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि शेखर एक जीवनी है और इसके निबंध, इसको विधा बोले तो ये एक उपन्यास है, ठीक है, और इसके राइटर हैं अज्ञेय, ठीक है ना। सेवन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि लहरों के राजहंस, इस रचना के विधा है नाटक और इसके लेखक है मोहन राकेश, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर को देखते हैं कि नदी के द्वीप, नदी के द्वीप जो है इस रचना के लेखक, सॉरी विधा है उपन्यास और इसके लेखक हैं अज्ञेय जी, ठीक है। नाइन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर कि पतितों के देश में, इस रचना के विधा कौन है तो उपन्यास है और इसके राइ-, राइटर कौन है तो राम वृक्ष बेनीपुरी जी है, ठीक है। इसके बाद टेन नंबर है लास्ट क्वेश्चन कि मेरी जीवन यात्रा, इस क्वेश्चन का, इस र-, रचना का विधा होगा आत्मकथा और इसके राइटर होंगे राहुल संस्कृत्यायन, ठीक है। तो आपको इस वीडियो में हम कुल दस प्रश्न बताए हैं। इस वीडियो को पूरा अंत तक एक दो बार देखिए ताकि आपको अच्छा समझ में आए और इस Board exam से आपको काफी हेल्प मिले Board exam में। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर ज्यादा से ज्यादा कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।